रात के बारह बज गए थे और मेरे पापा अभी तक नहीं आए थे। मेरी माँ और मैं बहुत परेशान थे। बार बार आंगन के चक्कर काट रहे थे। हम दोनों आज तक मेरे पापा को कभी इतनी देर नहीं हुई थी। हमारा छोटा सा दो कमरों का घर था और एक छोटा सा आंगन था। पापा नौकरी करते थे, जिससे हमारे घर का गुजर बसर मुश्किल से ही हो पाता था। यूँ समझन, समझना कि पापा की तनख्वाह पहले ख़त्म होती थी और महीना बाद में। महीने के आखिरी दिन हम सूखी रोटी और प्याज चटनी से ही गुजारा करते थे। लेकिन मेरी माँ सब्र करने वाली औरत थी और हम चारों बहनों को भी सब्र करना ही सिखाया था। हमारा कोई भाई नहीं था। मैं बहनों से सबसे बड़ी थी, लेकिन मेरी उम्र बस चौदह से पंद्रह साल की थी। अपनी माँ की परेशानियों को देखकर मैं उन्हें तसल्ली देने लगी कि माँ, हो सकता है पापा के कितने दोस्त हैं, उन्हें रोक लिया हो। आप क्यों परेशान हो रही हो? मेरी माँ कहने लगी, मेरे दिल में अजीब अजीब से ख्याल आ रहे हैं। तुम्हारे पापा ने कभी ऐसा नहीं किया, वह तो हमेशा वक्त पर घर आते ही थे। किसी दोस्त की तरफ जाना भी तो मुझे बता के जाते। देखो तो रात के तीन बजने को आया है, तकरीबन पाँच बजे का दरवाज़ा खटखटाया गया। मेरी माँ ने तो बगैर पूछे ही दरवाज़ा खोल दिया। उन्हें यही लगता था कि पापा होंगे, लेकिन कोई आज मैं अजनबी बाहर खड़ा था। कहने लगा, नरेश का घर यही है? मेरी माँ ने हाँ में सर हिला दिया। कहने लगी, जी हाँ, यही घर है, बोलिए। वह आदमी कहने लगा कि आपके पति का एक्सीडेंट हो गया है और वह अस्पताल में है। यह सुनना था कि मेरी माँ का हाथ एकदम से ही कांपने लगा था, पर मेरी माँ तो वहीं रोने लगी। वह कहने लगी, ज़्यादा परेशान होने वो कहने लगा, ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं है, लेकिन उनके हाथ पैर बहुत बुरी तरह से जख्मी हुए हैं। उन्होंने अस्पताल का नाम बताया और कहा कि आपके पति ने मुझे कहा था कि मैं इतना कह दूं क्योंकि आपके घर में कोई फ़ोन नहीं है। रात के वक्त ही मैं मेरी माँ घर का ताला लगाया और मेरे साथ ही अस्पताल में पहुंच गई। पापा के हाथ पैर की हड्डियां पूरी तरह से टूट चुकी थी और डॉक्टर उन्हें प्लास्टर चढ़ा दिया था। छः महीने के लिए बेड रेस्ट बता दिया था। हाथ पैर की हड्डियां पूरी तरह से टूट चुकी थी और कई जगह से भी टूटी हैं। इसके लिए प्लास्टर चार पाँच महीने से पहले नहीं उतरेगा। पापा परेशान थे, कहने लगे कि मेरे घर का गुजर बसर कैसे होगा, मेरी तो नौकरी भी छूट जाएगी, मैं क्या करूँगा। उस वक्त माँ ने उसे उन्हें तसल्ली दी कि आप चिंता ना करें, मेरे पास पैसे जमा रखे हुए हैं।
हो जाएगा कुछ ना कुछ तो। मेरी माँ की आदत पैसों को बचा कर रखने की थी, लेकिन वह इतने ना थे कि छः महीने तक हमारा गुजर बसर हो पाता। मेरी माँ खाने खाना बनाती तो पहले पापा के सामने रखती थी। वह खाना खिलाने के बाद जो थोड़ी बहुत सब्जी बच जाती थी उसे एक एक रोटी में थोड़ी थोड़ी लगाकर रोल बनाकर हमें दे देती थी। मैंने अपने माँ को भूखे रहते हुए देखा था। अपने पति के लिए वह जैसे कुर्बानी दे रही थी। अपनी माँ को देखकर दिल आंसुओं से दहल जाता था, लेकिन अब यह रात पापा पर थी। खुल चुका था राज, खुल चुका था कि वह अब घर में खाने को कुछ भी नहीं था, कि हम घर में बहुत तंगी आ चुकी थी, इसलिए उन्होंने मेरे चाचा को बुला लिया। हमारे चाचा खाते पीते और खुशहाल थे, क्योंकि जब से पता चला था कि पापा का एक्सीडेंट हो गया है, बस एक ही बार दिखावे के लिए घर आते थे और अब पापा के बुलाने पर तो नज़र चुरा रहे थे। पापा कहने वाले कि सुरेश, मुझे तुमसे कुछ पैसों उधार चाहिए। मैं उठ मैं उठकर जब कोई काम नहीं कर सकता और इस वक्त मुझे तुम्हारी बहुत ज़रूरत है। लेकिन चाचा बात को टाल मटोल कर रहे थे। कहने लगे कि तुम तो जानते हो महंगाई कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई। मैंने अपने ही घर के खर्चे ख़त्म नहीं होते हैं, कैसे तुम्हें हर महीने के दस से पंद्रह हज़ार दे सकता हूँ। पापा की यह हाल था कि उन्होंने चाचा के सामने हाथ जोड़ दिया और फूट फूट कर रोने लगे। मैं आज तक कभी किसी से एक रुपये नहीं मांगा, अपनी मेहनत से ही कमाया खाया हूँ, लेकिन इस वक्त मैं बेबस और मजबूर हो चुका हूँ, इसलिए भगवान के लिए मना मत करना। शायद हमारा रिश्ता है खून का ही रिश्ता। चाचा ने मेरे पापा के दोनों हाथ पकड़कर कहा कि आप चिंता मत करें, मुझसे जो हो सकेगा मैं कर दिया करूँगा। लेकिन इसके बाद चाचा फ़ौरन उठकर चले गए। एक दिन बाद चाचा ने बीस हज़ार पापा के हाथ में रख दिया और साथ ही एक कॉपी में लिखा दिया, पापा ने उसने इस महीने बीस हज़ार उधार लिया। फिर पापा ने कहने लगे कि यहाँ अपनी साइन कर दीजिए, लिखी हुई चीज़ बहुत सही होती है, कल तो कल को मैं बोलूँगा और ना ही तुम। चाचा कहा बोलने वाले थे, एक एक पैसों का हिसाब रखते थे। बार बार याद दिलाने का मकसद था पापा को यह एहसास रहे कि उन्हें अपना सारा उधार वापस चाचा को देना है। हमारे घर का गुजर बसर होने लगा। चार से पाँच महीने गुजर गए थे कि पापा की तबीयत में सुधार आने लगा। प्लास्टर भी पाँचवें महीने में खुल गया था और पापा थोड़ा थोड़ा चलने भी लगे थे, लेकिन नौकरी छूट गई थी, इतनी जल्दी मिलने वाली नहीं थी। पापा लंगड़ाते हुए चलते थे, लेकिन फिर भी वह नौकरी की तलाश में धक्के खाने लगे। चाचा ने जब यह देखा कि अब थोड़ा थोड़ा चलने फिरने लगे हैं, नौकरी भी ढूंढ रहे हैं, तो एक बार कहने लगे कि अब तो तुम भले चंगे हो गए हो, ऐसा करो मेरा पैसा वापस कर दो। यह बात सुनकर पापा ने हैरत से चाचा की तरफ देखा, कहने लगे, सुरेश अभी तो मैं लंगड़ा लंगड़ा कर चलता हूँ और नौकरी भी ढूंढ रहा हूँ, फिलहाल तो मुझे नौकरी भी नहीं मिली है, मैं तुम्हारे लाखों की रकम कैसे दे सकता हूँ। चाचा कहने लगे कि देखो भाई, अब और ना तुम्हारे उधार दे नहीं दे सकता हूँ और ना ही अपनी रकम तुम्हें माफ़ कर सकता हूँ, मेरे बड़े खर्चे हैं, इसलिए चाहे जैसे भाई नौकरी ढूंढो या ना ढूंढो, लेकिन मेरी रकम वापस कर दो। मैं आंगन में ही खड़ी मैं अपने चाचा की बोली को देख देख ही रही थी। दिल आंसुओं से दहल जा रहा था। उनकी बातें सुनकर भी क्या करती थी, सुनने के सिवा और कुछ भी नहीं था। मेरे पापा मजबूर हो चुके थे। हम लोग जानते थे कि चाचा के पैसों की बहुत ज़्यादा लेन देन है, कई दुकानों की राय पर किराए पर चला रही थी, मकान भी अपना नहीं है, इसके अलावा उनकी कोई बेटी भी नहीं है, चार बेटे हैं। बेटों को चाचा के साथ काम पर लगा भी गए थे और दोनों हाथों में कमा रहे थे। लेकिन इतना हौसला ना था कि भाई की वजह से हम पर उपकार कर देते। मेरे पापा ने कहा कि तुम मेरे हालात अच्छी तरह से जानते हो, मैं इतनी जल्दी भला कैसे तुम्हें पैसे दे सकता हूँ। यह सुनकर चाचा कहने लगे, देखो इतने पैसे तुम ले चुके हो ना, अगर अपने इस घर को बेच दो, इसकी कीमत लगवा दो, यह मेरे नाम कर हो सकता है। यह सुनना था कि पापा तो दंग रह गए थे। मेरी माँ भी बहुत परेशान हो गई थी। हमारे पास अपना एक ही घर तो था। अब तो चाचा की बेबसी का यह हाल था कि कहने वालों की बस कुछ ही दिन की मोहलत देख रहा हूँ, तुम अपने रहने का इंतज़ाम कहीं और कर लो, अपने पत्नी बच्चों को लेकर कहीं और चले जाओ, लेकिन मुझे यह घर दो तीन दिन में खाली चाहिए। यह सुना था कि पापा का हौसला जवाब देने लगा। उनका हाथ सीने तक गया था। ऐसे लग रहा था उन्होंने किसी तकलीफ का सामना कर रहे हैं को बर्दाश्त किया है और मुश्किल से चाचा ने कहने वालों को ठीक से है मेरे भाई, मैं कुछ दिन में तुम्हारा यह घर खाली कर दूंगा। लेकिन मेरे पापा कुछ दिन ही नहीं जी पाए। अगले ही दिन मेरे पापा को हार्ट अटैक आया और उन्होंने इतना समय नहीं मिला कि वह कुछ देर भी जिंदा रहते। हमारे घर पर जैसे कयामत टूट गई थी। पापा की अचानक मौत ने हमें पागल सा कर दिया था। मेरी माँ को तो पागलपन के दौरे पड़ने लगे थे। हम सब बहनों रो, रोती जा रही थी। हमें तो यही सोच रहे थे कि पापा अभी उठकर हमसे बातें करने लगेंगे। चाचा बड़े शर्मिंदा शर्मिंदा घर आए।
थे, बस दिखावे के लिए हमारे सर पर हाथ रखा। चाचा ने दो बोल माँ से अफसोस के बोले। पापा का अंतिम संस्कार हुआ। चाचा और चाची भी वापस चले गए। बाकी रिश्तेदार बिरादरी के लोग भी हमारे घर में अभी बैठे थे, लेकिन चाचा चले गए थे। हम तो यही सोच रहे थे सब लोग शायद पापा की मौत के बाद चाचा को शर्मिंदा महसूस होगी, हमारे साथ उनका व्यवहार अच्छा होगा कि वह यह घर हम हमें दे देंगे रहने के लिए, क्योंकि हमारे पापा का साया भी हमारे सर से उठ चुका था। हमारा तो कोई भाई भी नहीं था, हम सिर्फ बहनें ही थे दो चार। फिर हमारी दुखियारी माँ हमारे साथ धीरे धीरे हमारे सभी रिश्तेदार भी हमें सब्र के लिए कहते हुए हमारे घर से जाने लगे। जाते हुए सबने हमारी थोड़ी बहुत मदद भी की थी। किसी ने राशन डलवा दिया तो किसी ने नगद पैसे दे दिया, किसी ने यह कह दिया कि जब इस साल अपनी फसल का कुछ हिस्सा हमारे घर पर भिजवा देंगे। मेरी माँ आंखों में आंसू लिए सबका धन्यवाद करती रही। भले ही हम गरीब थे, मगर पापा जो भी काम करते थे उसी में सब्र किया करते थे। पहले तो पापा के जाने का दुख था, मगर अब तो गरीबों ने भी हमारी सांस लेना तक दंग कर दिया था। पापा के देहांत को अभी एक महीने ही नहीं हुआ था कि जब घर के दरवाजे तक दस्तक हुई। मेरी माँ दरवाज़ा खोलने खोलने गई तो चाचा दरवाज़ा पर मौजूद थे। उन्हें देखकर तो जैसा हमें खुश हो रहे थे। मैंने सोचा कि हो सकता है चाचा अपनी गलती पर पछतावे के साथ यहाँ आए हों और यही कहना चाहते हों कि हम पर जो उधार है उसे माफ़ कर रहे हैं। मगर चाचा ने घर में आते ही बगैर कोई बात कहा कि मैं भाई होने के नाते अब तक खामोश से बैठा रहा, चलो तुम्हारे घर में कोई कमी है। सर से पति का साया छिन चुका था, मगर अभी तक मेरी बात वहीं की वहीं अटकी हुई है। या तो मेरे पैसे वापस कीजिए या फिर घर मेरे नाम करवा दीजिए, क्योंकि भाई साहब अपनी ज़िंदगी से कहकर चले गए थे कि वह जल्द ही यह घर मेरे नाम कर देंगे। चाचा की बात सुनकर तो जैसे हमारे पैरों तले नीचे ज़मीन निकल चुकी हो। अगर यह घर चाचा को दे दिया तो आखिर हम कहाँ जाएंगे। मेरी माँ रोने लगी, हाथ जोड़कर चाचा से कहने लगी कि भाई एक नज़र मेरी मासूम बच्चियों पर डालो, सभी मासूम हैं। मेरे सर पर तो मेरे पति का साया भी नहीं रहा, ना ही मेरी कोई मेरा बेटा है। अगर यह घर छोड़ दिया तो मैं कहाँ जाऊंगी, छोटे छोटे बच्चे लेकर। यह सुनकर चाचा ने गहरी सांस ली और फिर कहने लगे कि चलो मैं इतना काट कर देता हूँ कि यह घर तुम लोगों को दे दूंगा, इसके बदले में तुम हमें किराया देते रहना, आराम से तुम लोग रह सकते हो, मगर अब मैं और ज़्यादा तुम लोगों को नहीं रह सकता।
मेरे अपने भी सौ खर्चे हैं। चाचा का यह फैसला भी हमारे लिए किसी वरदान से कम नहीं था। माँ ने हाँ कर दी और ऐसे ही घर चाचा के नाम हो गया। बड़ी मुश्किल से इस घर के कागजात माँ चाचा को पकड़ाने आई थी। चाचा को एक बार भी हम पर तरस नहीं आया था कि माँ रोते हुए हाथ जोड़ती रही, मिन्नतें करती रही और कह, कहने लगी, काश मेरे मायके वाले पास होते, आज मुझ पर यह नौबत ना आती। हमें कन्नौज के एक छोटे से गांव में रहने वाले थे, जबकि मेरा ननिहाल रायपुर में था। कई साल हो चुके थे हमें अपने ननिहाल गए हुए, अपने माँ से मिले हुए, मामा से मिले हुए। नाना नानी और दो मामा थे जो कि रायपुर में ही रहते थे। दोनों के ही हाल हालात बहुत अच्छे थे। उन्हें तो पता भी नहीं था कि उनकी बहन पर ऐसे कयामत टूट पड़ी है। हम अपने घर के घर के भी किराए देकर रहने लगे, मगर धीरे धीरे सभी अपने ज़िंदगी में मगन हो चुके थे। हमारे पास तो अब उनके पैसे भी नहीं थे कि हम उन्हें दे सके। ऐसे भूखे रहने की नौबत आ गई थी। माँ ने सोचा कि वह लोगों के घरों में काम करना शुरू कर दे, इस हमारा पेट पाल सके। उसी दिन यही फैसला करते हुए माँ जब घर से जाने लगी, तभी चाची हमारे बेटों हमारे घर आई। हमारे चाची को देखकर एक हम फिर डर गए थे कि कहीं जाने को अब ना कहे हमें आई। चाची एक ने बड़ी ही अजीब नज़र मुझ पर और मेरी माँ पर डाली और फिर कहने लगी कि तुम किसी और के घर काम करने क्यों जाओगी, मेरे ही घर में आकर काम करना शुरू कर दो, बदले में मैं तुम्हें लोगों को पैसा दिया करूँगी। यह सुनकर जैसे हम हैरान रह गए। माँ ने फौरन मना कर दिया। उनका सर ज़िंदगी से झुकाकर झुका हुआ था शर्म से, जबकि चाचा चाची काफ़ी बातें सुनाई हुई थी। माँ ने कई घरों में कान ढूंढा मगर कोई नहीं मिला। तैयार दे काम करने के लिए कोई तैयार देने के लिए तैयार ही नहीं था। जब उन्होंने हमारी भूख से पूरी हालत देखी तो मजबूरन चाची के घर में चली गई। चाची हमें देखकर हंसी और फिर अपने घर के कामों में लंबी लिस्ट पकड़ा दी। माँ सारा दिन यहाँ पर काम करती और चाची की बातें भी सुनती। चाची माँ को ताना दिया करती थी। माँ की सहन सेहत तो यह बातें सुनकर पहले जैसे ही ना रही, इसलिए हम बहनों ने भी माँ के साथ जाकर चाची के यहाँ घर काम करना शुरू कर दिया था। हमारे चाचा के चार बेटे और छोटा बेटा जिसकी उम्र पाँच साल की थी, जबकि काफ़ी बड़े थे। चाचा अपने बच्चों को अपने पास बिठाकर हमारे बारे में खूब बातें किया करती थी और कहती थी, यह गरीब लोग हैं, उनके साथ कभी भी हमदर्दी मत करना। अरे यह लोग तो अपने वादों से भी मुकर जाते हैं। इन्होंने तुम्हारे पापा से उधार लिया था जो चुका ना सके, तो तुम्हारे पापा ने इनको घर छीन लिया। अब यह लोग हमारे घर में ही भिखारी की ज़िंदगी गुजारते हैं। ऐसी बातें सुनकर तो मैं एकदम से टूट सी गई थी। वहाँ रायपुर में मेरे मामा तक यह बात पहुँची कि हमारे मामा का हमारे पापा का देहांत हो चुका था।
और वह बहुत ही बुरी ज़िंदगी गुजर रहे हैं। वह फ़ौरन अगली ट्रेन से हमारे घर पहुँचे। हम लोग अपने ही घर में ही थे, जैसे अनजान बने बैठे थे। मैं जब मामा आए तो उनको देखते ही माँ के सब्र का बाँध टूट गया। वह माँ के गले लग, मामा के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। रोते हुए सारी कहानी सुनाने लगी, जिसे सुनकर मामा की आँखें भी भीग गई थी। माँ कहने लगी कि तुम चिंता क्यों करती हो, तुम किसी तरह से तुम मुझे यह सब खबर पहुँचा देती। आखिर किसी की हिम्मत है जो मेरी बहन के साथ ऐसा बर्ताव करता। उन्होंने मेरे चाचा को खूब खरी खोटी बातें सुनाई थी और फिर हम सभी बहनों और माँ को लेकर वहाँ अपने रायपुर चले गए। चाचा का बर्ताव तो हम देख चुके थे, उन्होंने हम अनाथ को साथ क्या व्यवहार किया था। मामा के घर आए तो यहाँ मेरे दोनों मामा ऊपर नीचे पोर्शन में लगे हुए थे। दोनों का अपना कारोबार था और पैसों की कोई कमी नहीं थी। अब अपनी मामियों को देख देखा तो एक बार फिर दिल में दहल सा गया था। ख्याल आया कि कहीं हमारी मामियाँ भी हमारे घर के साथ वही सलूट न करे जैसे हमारी चाची हमारे साथ किया करती थी। माँ बड़ी सावधानी से रहती, वहाँ सारा दिन काम मामियों के घर का काम किया करती थी और साथ हम भी काम में हाथ बटाते थे। बड़ी मामी ने मुझे यह सब करने से रोक दिया था। दिन में खुद की बर्तन धोने लगी थी, उन्होंने आकर मुझे पकड़ लिया। मेरे हाथ चूम कर बोली कि गुड़िया, इन हाथों में किताब और पेंसिल अच्छी लगती है, इन हाथों में छन छन करती चूड़ियाँ होनी चाहिए। यह काम करने के लिए नहीं है। मैं हूँ ना। मामी के इतने मोहब्बत देखकर जैसे मेरे आँखें गीली हो चुकी थी। उन्होंने हमारे साथ कभी भी गलत व्यवहार नहीं किया, बल्कि अपने बच्चों की तरह पाला। हम बहनों को स्कूल में एडमिशन करवाया और वहीं पर पढ़ाया जहां उनके बच्चे अपने पढ़ते थे। उच्च शिक्षा प्राप्त करवाई। सारी ज़िंदगी तो जैसे खुशियों से भर चुकी थी। शिक्षा पूरी होने के बाद मामा ने मेरी शादी अपने ही जैसे एक बड़े घर में करवा दी। वह लड़का भी एक फैक्ट्री का मालिक था। मेरी शादी के बाद मेरी बहन भी ऐसे ही अपने घरों की हो गई और खुशी भरी ज़िंदगी गुजारने लगी और भाभियों और मामियों को खूब दुआएँ देती। शायद मेरी माँ की दुआएँ ही थी और मेरे मामा की नेक के भगवान उन्हें दिल दुगनी और रात चौगुनी कर दे। मैं अपने ससुराल में खुश थी, खुशी भरी ज़िंदगी गुजार रही थी कि जब एक दिन मुझे गली से एक इंसान आवाज़ आई, आवाज़ लग रहा था। उसकी आवाज़ में इतना दर्द था कि मैं और बर्दाश्त न कर सकी और खिड़की से झाँक कर देखने लगी। वह कह रहा था, मैंने पाँच दिन से कुछ नहीं खाया। मैं तुम लोगों से भीख नहीं मांगना माँगता, बस मुझे यह कपड़े खरीद लो और मैं कोई कई दिनों से भूखा हूँ। जैसे ही खिड़की से झाँक कर मैंने देखा, उस लड़के का चेहरा देखा तो जैसे पैरों तले ज़मीन निकल गई हो, क्योंकि उसके नए नए नक्श मुझ तो मुझसे बहुत ज़्यादा मिल रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वह मेरे ख़ानदान का लड़का हो।
कितनी देर से मैं हैरान होकर उसे देखती रही। उसकी आवाज़ सुनकर घरों में कई औरतें निकलकर बाहर आ चुकी थीं और उसे कपड़े लेते लेने लगी। दरअसल वह पुराने कपड़े बेचने वाला था और उसने पुराने कपड़े ले भी रहे थे और फिर अपने पास मौजूद इस्तेमाल किए हुए कपड़े भी दे रहा था। शायद यही उसका कारोबार था, पुराने कपड़ों को खरीद कर उसको नए तरह करके लोगों को बेचना। मैं भी वहीं चली आई। मुझे देखकर वह मुझसे कहने लगा कि आप कपड़े खरीदना चाहती हैं या देना चाहती हैं? मगर मैंने उससे सवाल किया कि तुम कौन हो, कहाँ से आए हो? मेरी बात सुनकर उसने गहरी सांस ली और कहने लगा, मैं कन्नौज से आया हूँ। शहर का नाम सुना तो मैं उस उससे पूछी बैठी, कन्नौज में तुम कहाँ पर रहते हो, तुम्हारे इलाके का क्या नाम है? फिर उसने एक नज़र मुझ पर डाली और फिर अपने इलाके का नाम बताने लगा। ना जाने क्यों मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे साथ इसका कोई पहचान है। मेरे पास मेरे बच्चों के पुराने कपड़े मौजूद थे। मैंने वह कपड़े उठाए और लाकर उसे दे दिया। मुझे उसके पुराने कपड़ों की ज़रूरत तो नहीं थी, मगर मैं जानती थी कि वह मुझसे ऐसे ही पैसे नहीं लेगा, इसलिए मैंने उससे कुछ कपड़े ले लिए। सोचा कि ले लेती हूँ कि गरीब का गरीबों को बांट दूँगी। मेरे दिए कपड़ों को जब वह पैसे देने लगा तो मैं लेने से मना कर दिया। वह वहाँ से चला गया। मैं वही सोच में गम में डूबी हुई थी तुम उसे देखते रह गई। शाम को पति जब घर आए तो मैं उनसे सारी बातें बताई। वह कहने लगे कि तुम्हारे उलझन अब अभी जाकर दूर कर लेते हैं। यहाँ पर एक ऐसे ही मंडी है जहाँ पर ऐसे कई लोग पुराने कपड़े बेचते बेचा करते हैं। मैं अपने पति के साथ वहाँ पहुँच गई। वह लड़का भी एक कोने में खड़ा था। मेरा पति अपनी गाड़ी के ठेले के पास ले गया और फिर उस सवाल करने लगा। मैं भी उसके सामने खड़ी थी। जब उसके गांव के बारे में पूछा गया तो उसने उसी गांव का नाम लिया जहां पर मैं भी रहा करती थी। मेरी तो जैसी सांस ही थम चुकी थी। मेरा पति कहने लगा कि तुम तो बड़े अच्छे इंसान हो, भीख मांगते से तो मेहनत करना हजार गुना बेहतर है। क्या तुम शुरू से ही यही काम कर रहे थे? यह सुनकर वह कहने लगा कि नहीं, हम तो बड़े ही अमीर लोग थे, अच्छा खाते कमाते थे, अपना घर था, मगर फिर ना जाने कैसे किस्मत ने पलटा खाया कि मेरी माँ को कैंसर हो गया। वही हमारे कारोबार में भी नुकसान होना शुरू हो गया। सारे पैसे मेरे माँ के इलाज में लग गए और यूँ हमारी अच्छी खासी जमा पूंजी खर्च हो गई थी। इसके बाद में हमारा वक्त पलटना ही गया था। हमने अपना घर, गाड़ी, ज़मीन है सब कुछ बेच दी और माँ बाप का भी देहांत हो गया। हम चार भाई हैं और मैं सबसे छोटा हूँ। अब तो यह नौबत आ चुकी है कि हम सबने अपने ही घर का सामान बेचना शुरू कर दिया है।
हमारे पास कई कीमती कपड़े थे। सबसे पहले हमने अपने ही घर के कपड़े बेचना शुरू कर दिया। एक ही जगह पर हम चारों भाई कम काम करते थे, तभी भी गुजारा नहीं हो पाता था। इसलिए हम चारों भाई अलग अलग शहरों में बिखर गए। कौन सा भाई किधर है, क्या काम कर रहा है, भूखा है या पेट भर सोता है खाता है, मुझे कुछ भी नहीं पता है। इतना कहती वह लड़का रोने लगा था, जबकि मेरी भी आंखें उसी के साथ भीग गई हैं, क्योंकि वह मेरे चाचा का लड़का सबसे छोटा वाला था, जिसकी उम्र आज से पंद्रह से बीस साल पहले वह पाँच साल का ही था। जैसी करनी वैसी भरनी है। चाचा ने तो कुछ भी हमारे साथ किया था, आज उसका सिला उन्हों उन्होंने ही सिर्फ खुद भुगता, बल्कि वह खुद ही इस दुनिया से जा चुके थे, मगर शायद उनका किया कभी अभी तक उनके बच्चे भुगत रहे हैं। मगर मुझे उस पर बहुत अफसोस हो रहा था, क्योंकि जो कुछ भी हमारे साथ हुआ था चाचा चाची ने किया था, उसका कोई कसूर नहीं था। मैंने अपने पति से कहा, उसको अपनी फैक्ट्री में लगवा दिया, लगवा दो। अब वह अच्छी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहा था और उसके कोई भी अब हाथ में ही नहीं रहते थे। वह लोग भी कोई ना कोई काम ज़रूर करते होंगे। कहते हैं ना, माँ बाप की सज़ा बच्चों को ज़रूर भुगतनी पड़ती है। तो इसलिए कहते हैं किसी को इतना परेशान मत करो कि उसके दिल में आपके लिए जगह ही ना हो। तो दोस्तों, इस कहानी को लेकर आपकी क्या राय है? क्या जो मैंने किया वह सही था, या फिर मुझे उस लड़के को उसके हाल पर छोड़ देना चाहिए था? आप इस बारे में क्या कहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम ऐसी ही एक प्यारी story के साथ, कहानियों के साथ। धन्यवाद। Thanks for watching videos story.